हाँ जी बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। हम्म, पढ़ाई की बात कर रही हूँ तो भाई पढ़ाई करनी भी चाहिए, क्योंकि सवाल आपके टेंथ क्लास का है। टेंथ क्लास यानी कि आपके बोर्ड एग्जाम्स, राइट? तो भाई बोर्ड एग्जाम्स को इजी बनाना है, है ना? इजी बनाने के लिए क्या करना है? अल्टीमेटली आपको पढ़ना ही पड़ेगा, नहीं पढ़ोगे तो बहुत ही दिक्कत हो जाएगी, है ना? और पढ़ाई करने में मज़ा कब आता है? जब चीज़ें हमको आसान लगने लगती हैं। ऐसा ही होता है ना? चलो फिर आप और हम मिलके इस पढ़ाई को आसान बनाते हैं, ठीक है? तो बच्चा लोग, मैं हूं विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अपने नए चैप्टर के बारे में। कौन सा है हमारा चैप्टर भाई? बोलोगे कि मैम लिखा हुआ तो है, तो भाई आप भी बता दो ना, पता होना चाहिए ना बच्चों को। हम्म, मुझे भी तो पता चलना चाहिए कि आप जानते हैं कौन सा चैप्टर है। तो हाँ बिल्कुल, आनुवंशिकता यानी कि heredity के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है? चलो फिर वीडियो को शुरू करने से पहले फटाफट से अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दो और वीडियो को लाइक कर दो, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और पड़ोस में बेल आइकन का बटन दिया हुआ है उसको प्रेस कर लेना, ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे भाई कि आज बायो की क्लास है, है ना? चलो फिर भाई इस पढ़ाई के सफर को जल्दी से आसान बनाना शुरू कर देते हैं। अपनी अपनी सीट की बेल्ट को बांध लो एकदम कस के, बिल्कुल नहीं हिलना डुलना है यहाँ वहां से, ठीक है? बिल्कुल स्ट्रेट अपनी नजर रखनी है, हम्म, और बात करनी है heredity की यानी आनुवंशिकता के बारे में, ठीक है? चलो फिर आ जाओ फटाफट से बात करते हैं इस चैप्टर के ऊपर आ जाते हैं भाई। चैप्टर में हमको पूरा परिचय लेना है, इंट्रोडक्शन लेना है, पूरा का पूरा, कुछ भी मिस नहीं करना है। तो शुरुआत जब हम अनुवंशिकी की करते हैं तो अनुवंशिकी क्या होती है? हम्म, क्या आप में से कोई ऐसा है जो मुझे बता सकता है कि अनुवंशिकी यानी कि heredity क्या होती है? तो मैंने बोला कि अनुवंशिकी को हम क्या कहते हैं? heredity बोलते हैं, है ना? क्या बोला हमने इसको? heredity बोला, राइट? तो जब heredity बोला, अनुवंशिकी बोला, तो क्या तो क्या मैम यही तो बोलोगे ना? हम्म, अरे तो भाई मैं वही पूछना चाह रही हूँ कि क्या है इसका मतलब, क्या होता है अनुवंशिकी? क्या आप में से कोई ऐसा है जो मुझे बता सकता है? रेज your hands, हाथ खड़ा करो, बताओ। चलो फिर ठीक है, जिनको पता है वेल एंड गुड, जिनको नहीं पता है तो मैं हूं ना, टेंशन की क्या बात है भाई। चलो फिर आ जाओ फटाफट से। हाँ तो भाई आनुवंशिकता की जब हम बात करते हैं तो किन में पाई जाएंगी ये चीजें? ऑब्वियस सी बात है जो जीवित होंगे जीव, है ना? किन में पाई जाएंगी ये? किसमें? जो जीवित जीव होंगे, राइट? जो जीवित जीव होंगे, ठीक है ना? जो जीव होंगे उनमें पाई जाएगी। अब इनमें क्या होता है, जब हम जीव की बात कर रहे हैं, ठीक है, जीवित जीव की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होता है कि भाई प्रजनन के द्वारा, प्रजनन के द्वारा क्या होता है, इनमें संतान उत्पत्ति, ठीक है। यानी कि ये लोग क्या करते हैं, रिप्रोडक्शन की प्रोसेस करते हैं अपने जैसे ही संतान बनाने के लिए। जैसे कि लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि रिप्रोडक्शन यानी कि प्रजनन या फिर जनन क्या होता है, कि भाई अपने जैसे ही संतान को बार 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 अनेक बार बनाना, है ना, तो वो क्या कहलाता है, रिप्रोडक्शन कहलाता है, यानी कि प्रजनन या जनन, ठीक है। हम्म, तो यहाँ पर इसी प्रजनन यानी रिप्रोडक्शन के द्वारा संतति की उत्पत्ति करना, यानी संतति को पैदा करना, ठीक है। अब जब संतति पैदा हो गई है, ठीक है, किससे पैदा हुई भाई, माँ और बाप दोनों से, माता पिता दोनों इंक्लूड है। तो यहाँ पर ये जो हम आनुवंशिकी की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो आनुवंशिकी यानी कि भाई किसकी, जेनेटिक मटेरियल जो होता है, ठीक है। आनुवंशिकी में यहाँ क्या जेनेटिक मटेरियल की बात होती है, ठीक है, कि जेनेटिक मटेरियल क्या है। तो भाई जेनेटिक मटेरियल हमारा क्या है, डीएनए, है ना। डीएनए क्या होता है, डी ऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, ये होता है हमारा जेनेटिक मटेरियल। क्या होता है, यानी कि ये क्या है आपका आनुवंशिक, आनुवंशिक पदार्थ, जिसको हम क्या बोलते हैं, जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। अब आप बोलोगे कि मैडम जी ये तो आनुवंशिक और आनुवंशिकी और आनुवंशिकता सब एक सा ही लग रहा है, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। लेकिन भाई आनुवंशिक पदार्थ यानी कि जेनेटिक मटेरियल और आनुवंशिकी यानी कि heredity, दोनों चीजों में कंफ्यूज मत हो जाना। हम्म, दोनों चीजें एक दूसरे से बहुत अलग है। पर यहाँ पर बात हम किसकी कर रहे हैं, बात हम किसकी कर रहे हैं, आनुवंशिकता की कर रहे हैं, ठीक है। यानी कि जो लक्षण है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जा रहे हैं उन्हीं के बारे में, और वो लक्षण लेके कौन जाता है, हमारा प्यारा डीएनए लेके जाता है, ठीक है। चलो, तो मैंने कहा कि संतान उत्पत्ति हुई, ठीक है। अब ये जो संतान उत्पत्ति हुई, मैंने किससे कहा कि संतान उत्पत्ति में भाई प्रजनन किसमें हो रहा है, नर में हो रहा है प्लस मादा में हो रहा है। अब ये जो नर और मादा हैं, इनके पास कुछ लक्षण भी तो होंगे, है ना। इन दोनों के पास क्या है, लक्षण है। अब ये जो लक्षण है तो भाई 50% लक्षण नर से आएंगे यानी कि पिता से, और 50% किससे आएंगे, मादा से यानी कि आपकी मम्मी से, ठीक है। तो ये जो लक्षण है, ये लक्षण भी कहाँ जाएंगे, इस संतति में जाएंगे, ठीक है। ये जो लक्षण हमें नर और मादा से मिले हैं ये किस में जाएंगे, संतति में जाएंगे, जिनको हम क्या कहेंगे, ये जो लक्षण यहाँ पे मिलेंगे हमको, ये लक्षण क्या कहलाते हैं, बताओ जल्दी से। ये लक्षण कहलाएंगे आनुवंशिक अनुवंशिक लक्षण, ठीक है, क्या कहलाएंगे ये? अनुवंशिक लक्षण कहलाएंगे। अब मुझे बताओ, ये इतनी बात आप में से कितने बच्चे हैं जिनको समझ में आ गई है बिना किसी डाउट के? फटाफट से बताओ कितने बच्चों को समझ में आई है? हम्म, क्या है ये? आ गया है ना समझ में? चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं। <coughs> चलो बढ़ जाते हैं आगे। हम्म, तो भाई जीवों में प्रजनन के द्वारा संतान उत्पन्न करने की अद्भुत क्षमता होती है। अद्भुत क्षमता, अद्भुत मतलब बहुत अच्छी, बहुत यूनिक, कुछ अलग से, अमेजिंग। क्षमता मतलब कैपेसिटी। तो भाई जीवों में प्रजनन द्वारा संतान उत्पन्न करने की अद्भुत क्षमता होती है। संतानों में कुछ लक्षण माता-पिता से पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचते हैं, हम्म, जिन्हें आनुवंशिक लक्षण कहते हैं, जो मैंने अभी आपको बताया है। वंशागत लक्षण यानी कि इनहेरिटेड कैरेक्टर्स होते हैं और इनका अध्ययन आनुवंशिकता यानी कि heredity कहलाता है। ठीक है, अभी समझ में आया आनुवंशिकता क्या है? ये जो वंशागत लक्षण, वंशागत लक्षण यानी जो पीढ़ी दर पीढ़ी मिल रहे हैं हमको, इसका मतलब क्या हुआ, जो हमको कहाँ मिल रहे हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी मिल रहे हैं लक्षण। ठीक है, जो पीढ़ी दर पीढ़ी लक्षण मिलते हैं वो क्या है, वंशागत लक्षण है, जिनको हम क्या कहते हैं, इनहेरिट, इनहेरिटेड कैरेक्टर्स। और जो इनका अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है, आनुवंशिकता यानी कि heredity. ठीक, अब इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई है, फटाफट से जवाब दे दो, कितनों को समझ में आ गई है? हम्म, क्या बात है, सब बच्चे बहुत अच्छे हैं, सबको समझ में आ गई है, है ना? चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं फटाफट से। हम्म, <coughs> अब क्या आता है सवाल हमारे पास, जनन के दौरान विभिन्नताओं का संचरण। ठीक है, यानी कि जो विभिन्नताएं हैं तो उनका क्या संचरण होना, जाना। ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक चित्र दिया हुआ है और देख सकते हो कि इन सब में कोई ना कोई डिफरेंस है। ठीक है, सब में हो सकता है कुछ एक दूसरे के जैसे हो, जैसे मैं इन तीनों की बात करती हूँ तो ये तीनों एक से लग रहे हैं, लेकिन क्या है अगर मैं इनके बेस में जाती हूँ तो यहाँ पर क्या विभिन्नता आ जाती है, है ना, आ जाती है। बिल्कुल इसी तरीके से तीनों देखने में एक से हैं ये सारे के सारे, लेकिन देखो यहाँ पर क्या है, कुछ डिफरेंस आ गया है, यहाँ पर क्या है देखो इसमें कुछ डिफरेंस आ गया है, है ना। तो ये क्या है, ये विभिन्नता है। तो यहाँ क्या है, उत्तरोत्तर पीढ़ियों में विविधता की उत्पत्ति। ठीक है, ये दिखा रहे हैं। शीर्ष पर दर्शाए गए पहली पीढ़ी के जीव मान लीजिए कि दो संतति को जन्म देंगे। ठीक है, इन्होंने क्या किया, दो संतति को जन्म दिया। ठीक, जिनकी आधारभूत शारीरिक संरचना तो एक समान होगी, यानी कि देखो ये दिख तो दोनों एक से रहे हैं, दिख रहे हैं दोनों एक से, है ना, लेकिन विभिन्नताएं भी होंगी। विभिन्नताएं क्या है, इसका जो खोपड़े पे है यानी कि इसके जो सर पे टोपी है वो नीले रंग की है, और यहाँ ये क्या है, ये पर्पल कलर का आ गया, है ना।
इनमें से प्रत्येक अगली पीढ़ी में दो जीवों को उत्पन्न करेगा। भैया इसने जो है फिर से दो उत्पन्न कर दिए, इसने फिर से दो उत्पन्न कर दिए। समान एक से है कि भाई मनुष्य का बच्चा है तो मनुष्य ही होगा ना, लेकिन उनमें विभिन्नताएं होंगी, डिफरेंसेस होंगे। अब चित्र में सबसे पहले नीचे दिखाए गए चारों जीव क्या है, व्यष्टि स्तर पर एक दूसरे से भिन्न होंगे। देखो चारों के चारों एक दूसरे से अलग है। कुछ विभिन्नताएं विशिष्ट होंगी जबकि कुछ उन्हें अपने जनक से प्राप्त हुई हैं जो स्वयं आपस में एक दूसरे से भिन्न थे। ठीक है, यहाँ पे समझ में आई आपको हम्म कि भाई जनन के दौरान विभिन्नताओं का संचरण क्या है। चलो अब चित्र में उस स्थिति को दर्शाया गया है जबकि केवल एक एकल जीव जीवन क्या करता है, जनन करता है, जैसे कि अलैंगिक जनन होता है। यदि एक जीवाणु विभाजित होता है तो परिणाम स्वरूप दो जीवाणु उत्पन्न होते हैं जो पुनः विभाजित होकर चार व्यष्टि या जीवाणु उत्पन्न करेंगे, जिनमें आपस में बहुत अत्यधिक समानताएं होंगी। उनमें आपस में बहुत कम अंतर होगा जो डीएनए प्रतिकृति के समय क्या है, न्यून त्रुटियों के कारण उत्पन्न होती है। परंतु यदि लैंगिक जनन होता तो विविधता अपेक्षाकृत और ज्यादा होती। समझ रहे हैं आप? इसके विषय में हम आनुवंशिकता के नियमों की चर्चा के समय पर देखेंगे कि इसमें आगे क्या है। यहाँ पे क्या है कि जब हम किसकी अलैंगिक जनन की बात करते हैं तो अलैंगिक जनन में जो होती है विभिन्नताएं जो होती हैं बहुत रेयर होते हैं चांसेस कि वहां विभिन्नताएं हो, क्योंकि जो एक सेल होती है, अगर मैं अमीबा की बात करती हूँ, हाँ ये लो, ये क्या है आपका अमीबा है, ठीक है। इस अमीबा में जब क्या होता है, जनन होता है, तो ये क्या करता है अमीबा अपने आप को इस तरीके से स्ट्रेच कर, स्ट्रेच करता है ऐसे करके, ठीक है। ये क्या है इसका द्रव्य है, कोशिका द्रव्य, ये भी क्या है स्ट्रेच हो जाता है। फिर आखिर में यहाँ आके क्या होता है, दो संततियों में विभाजित हो जाता है, ठीक है, और दोनों का जो है यहाँ केंद्रक मौजूद हो जाता है। अब यहाँ पे ये एक ही कोशिका दो में डिवाइड हो गई है ना, है तो पूरा एक ही है ना, कि जो भी कुछ इसमें होगा वो इसमें तो गया ही गया होगा, ठीक। तो यहाँ पर विभिन्नताएं आने का मतलब नहीं है ज्यादा, विभिन्नताएं बहुत कम नजर आएगी यहाँ पे, या हो सकता है ना भी हो। पर जब हम बात लैंगिक जनन की करते हैं तो लैंगिक जनन में हमको पता है कि भाई एक नर है, एक मादा है, ठीक है, इन दोनों के पास अपने अलग अलग गुण हैं, ठीक है, इन दोनों के पास क्या अपने अलग अलग गुण हैं। तो यहाँ पर जो विविधता आती है, है ना, वो क्या है, बहुत ज्यादा आती है, ठीक है, बहुत ज्यादा आती है। अब अगर आप अपने आप को ही देखो तो देखो आप अपने माता पिता से, भाई बहन से रिजेंबल करोगे, ठीक है, उनकी तरह दिखाई दोगे, लेकिन फिर भी एक से नहीं होते हैं। हमारे बाल अलग हो जाते हैं या हमारे बोलने का तरीका अलग हो जाता है, हमारी कभी-कभी हाइट अलग हो जाती है, कलर दूसरा हो जाता है, बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है, जिसकी वजह से विविधता बहुत ज्यादा हो जाती है, ठीक है। <coughs> चलो अब आता है मेंडल जी का योगदान। मेंडल जी के बारे में बहुत कुछ सुना होगा आपने, हाँ सुना है मेंडल जी कौन थे? बताओ जल्दी से, किस किस को पता है कि मेंडल जी कौन थे? जल्दी जल्दी हाथ ऊपर खड़े करो, किस किस को पता है कि मेंडल जी कौन थे? सबसे पहली बात याद रखो भाई, बहुत ही पूजनीय व्यक्ति हैं ये, ठीक है। अगर ये ना होते तो हमें तो पता ही नहीं चलता कि जेनेटिक्स होती क्या है, है ना। तो भाई इसीलिए जब भी किसी भी वैज्ञानिक का, साइंटिस्ट का नाम लो, या तो सर कह के बुलाओ या फिर जी करके लगाओ उनके नाम के आगे, ठीक है। मैम की इतनी सी बात मान लेना। हम्म चलो, तो जब हम मेंडल जी के योगदान की बात कर रहे हैं तो हमको पता होना चाहिए कि इनका नाम क्या है। इनका नाम है पूरा ग्रेगर, अलग कलर से लिख देते हैं ना, इनका नाम क्या है? ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक है, ग्रेगर जॉन मेंडल है इनका पूरा नाम, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, मेंडल जी जो थे इन्होंने क्या किया था, ये क्या थे एक्चुअली में एक पादरी थे, ठीक है, एक चर्च में काम करते थे। अब इन्होंने क्या किया कि भाई इनके सामने मतलब एक उद्यान था, यानी कि जिसको हम पार्क बोलते हैं, गार्डन बोलते हैं, ठीक है। तो वहां पे क्या किया इन्होंने, क्या किया इन्होंने, वहां जाके बैट बॉल खेला है, या फिर वहां पे क्या बोलते हैं उसको, गुल्ली डंडा, नहीं गिल्ली डंडा है ना, कुछ ऐसा ही बोलते हैं, हाँ वो खेला, या वहां पे जाके छुपन छुपाई खेली थी, बताओ क्या किया वहां जाके इन्होंने? अरे भाई इनके सामने जो उद्यान था ना, तो उसमें ना बहुत सारे पेड़ पौधे लगाते थे ये, ठीक है। और उस समय क्या था, उस समय बात चल रही थी कि जेनेटिक्स के बारे में, लोग ना नए नए साइंटिस्ट आ रहे थे, वो अपने अपने एक्सपेरिमेंट्स दिखा रहे थे, ठीक है, और बहुत कुछ अपने बारे में बता रहे थे। तो हमारे जो मेंडल जी थे ना, तो इन्होंने सोचा कि यार क्यों ना मैं भी जो है इस आगे बढ़ूं, क्यों ना मैं भी जो है कुछ ना कुछ करके दिखाऊं, है ना। उन्होंने कहा ठीक है चलो मैं भी कुछ ना कुछ प्रयोग करता हूँ, जब भैया आनुवंशिकता की बात चल रही है तो, है ना। तो उन्होंने क्या किया, सामने जो उद्यान था वहां पे सबसे साधारण सा पौधा उठाया जिसका नाम था मटर का पौधा, जिसको आप सब लोग भी जानते हो पी प्लांट होता है। मटर का पौधा उठाया और सात साल तक उन्होंने उस मटर के पौधे पे काम किया, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ध्यान से सुनना बिल्कुल। सात साल तक उन्होंने उस मटर के पौधे पे काम किया, ठीक है, काम किया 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 किया। उन्होंने वहां पे सात लक्षणों को देखा, सात लक्षण मिले उनको, ठीक है, उन सात लक्षणों को देखा और क्या किया उन्होंने, एक थ्योरी लिख डाली और एक समय आने के बाद वो थ्योरी उन्होंने पब्लिश कर दी एक छोटे से पब्लिकेशन में। लेकिन भाई ऐसा होता है ना कि अगर बच्चा टॉप कर जाए तो घर में रिश्तेदारों की भीड़ लग जाती है और कहते हैं मान ही नहीं सकते भाई, तुम्हारा बच्चा इतना अच्छा कैसे पढ़ रहा है, हमारा बच्चा भी तो जाता है, है ना। तो वही चीज थी भाई कि भाई उनके खा उनके जो है आस पड़ोस के, आस पड़ोस से मतलब जो उनके वैज्ञानिक थे, ठीक है, उनके दोस्त वोस्त जो कुछ भी थे, उन्होंने क्या बोला पहले तो उन्होंने उनको इग्नोर कर दिया, क्योंकि उस टाइम हमारे डार्विन जी थे ना, डार्विन जी, उनकी थ्योरी चल रही थी, बहुत फेमस हो गई थी, तो सबका जो कॉन्सेंट्रेशन था उनके ऊपर था। मेंडल जी ने जब उसको पब्लिश किया तो उन्होंने ध्यान नहीं दिया मेंडल जी के ऊपर, लेकिन फिर धीरे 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 उन्होंने ध्यान दिया तो उन्होंने कहा भाई हम इस चीज को नहीं मानते हैं, आपके पास कोई प्रूफ ही नहीं है, ठीक है, आपके पास कोई प्रूफ ही नहीं है। उन लोगों ने ऐसे ऐसे बोला, और ये स्टोरी यहीं पे खत्म कर देती हूँ, क्योंकि आगे फिर आप लोगों मैम ये तो हमारे चैप्टर में ही नहीं है, ठीक है। <laughs> तो इसलिए ठीक है, कोई बात नहीं, इसको यही जानते हैं, जब आप लोग बड़ी क्लास में आओगे ना तब ये स्टोरी आपको आगे पता चलेगी। यहाँ पे इसको मैं सस्पेंस में डाल के खत्म कर देती हूँ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे याद रखना कि भाई मेंडल जी का बहुत बड़ा योगदान है हमारे जेनेटिक्स में, ठीक है। हम्म, तो भाई चलो, ग्रेगर जॉन मेंडल नाम था इनका, है ना। अब इन्होंने क्या किया, हाँ इन्होंने, मैंने क्या बोला, ये पादरी थे, इन्होंने क्या किया, इन्होंने सात साल, है ना, सात साल या सेवन इयर्स बोल दो, क्या किया इन्होंने, मटर के पौधे पे काम किया, मटर के पौधे पर काम किया, ठीक है, काम किया इन्होंने मटर के पौधे पे, ठीक है, मटर के पौधे पे काम किया, ठीक है। और क्या मिला इन्हें उससे, है, काम करने पे इन्हें इससे क्या मिला, सात लक्षण मिले वहां पे, ठीक है, सात लक्षण मिले। और इन्होंने क्या किया, ये जो लक्षणों के बारे में थ्योरी थी ना, ये थ्योरी को इन्होंने क्या किया, हम्म 1866 में क्या कर दिया, प्रकाशित कर दिया, ठीक है, 1866 में इन्होंने इसको प्रकाशित कर दिया, ठीक है। हमारे मेंडल जी का बहुत बड़ा योगदान था, ठीक है ना। चलो फिर उस टाइम तो सबने इनकी थ्योरी को क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, लेकिन बाद में और वैज्ञानिक आए थे तीन, जिन्होंने दो तीन वैज्ञानिक थे जिन्होंने इनकी थ्योरी को फिर से पढ़ा और बोला कि नहीं भाई ये एक्सेप्टेड है, एक्सेप्टेड, ठीक है, यही थ्योरी है। चलो ये देखो, आनुवंशिकी के क्षेत्र में ग्रेगर जॉन मेंडल के महत्वपूर्ण योगदान के कारण इनको क्या कहा जाता है, आनुवंशिकी का पिता कहा जाता है, यानी कि फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा जाता है, ठीक है। क्या कहते हैं इनको हम, फादर ऑफ जेनेटिक्स, ठीक है। यहां लिख देती हूं, मेंडल जी कौन है हमारे, फादर ऑफ जेनेटिक्स, ठीक, यानी आनुवंशिकी, आनुवंशिकी के जनक, सोचो, एक मामूली सा पादरी कहाँ आनुवंशिकी का जनक बन गया। आप देख रहे हो, एक मेहनत और लगन के कारण। अगर इस तरीके से आप भी मेहनत और लगन दिखाओगे ना, यकीन मानो दो महीने बचे हैं, कोई रोक नहीं सकता। आप सत्तर परसेंट या अस्सी परसेंट से कम ले आओ, इतनी मेहनत और लगन दिखाओगे तो, समझ रहे हो, कोई भी नहीं रोक सकता आपको, पर मेहनत तो दिखानी पड़ेगी बेटा। चलो, ये ऑस्ट्रिया के पादरी थे, मैंने अभी बताया था आपको पादरी थे। इन्होंने मटर के पौधे पर अनेक प्रयोग किए, उसके आधार पर कुछ निष्कर्षों को क्या कर दिया उन्होंने, प्रतिपादित किया, जिसकी रिपोर्ट 1866 में प्रकाशित हुई। अब अपने प्रयोगों के आधार पर मेंडल निम्नलिखित निष्कर्ष पे पहुंचे कि उन्होंने प्रयोग तो कर लिए, निष्कर्ष क्या मिले उनको, निष्कर्ष क्या मिले उनको कि आनुवंशिक लक्षणों को पीढ़ी दर पीढ़ी ले जाने वाले लक्षण को कारक कहा जाता है, ठीक है, जो अब जीन के नाम से जाना जाता है। कारक यानी कि फैक्टर, ठीक है, फैक्टर। संकर संतान में यह कारण अब परिवर्तनशील होता है, फलस्वरूप अगली पीढ़ी में वह लक्षण पूर्ववत प्रकट होते हैं। यानी कि पहली पीढ़ी में क्या है कि वो अपने आप को छुपा लेता है, ठीक है, जो प्रभावी है वो दिखाएगा अपने आप को, अप्रभावी छुप जाएगा। लेकिन जब उसका हम स्वयं परागण कराएंगे तो क्या होगा, वो दूसरी पीढ़ी में वो जो दूसरा वाला जो छुप गया था पहली पीढ़ी में, वो भी अपने आप को दिखाएगा, दर्शाएगा। ठीक, चलो ओके, अब हम क्या बात करते हैं, हम्म, अब बात करते हैं मेंडल का योगदान। ठीक है, तो मेंडल जी के योगदान के बारे में बात कर रहे हैं हम। तो मेंडल को आनुवंशिकी के जनक के नाम से जाना जाता है। मेंडल ने मटर के पौधे के विप्रयासी यानी कि सात विकल्पी लक्षणों का अध्ययन किया था जो स्थूल रूप से दिखाई देते थे। ठीक है, ये उनका योगदान था जो हम पढ़ रहे थे। अब सवाल आता है कि भाई उन्होंने मटर का पौधा ही क्यों चुना, ऐसी क्या चीज थी जो उन्होंने मटर का पौधा चुना, क्यों, है ना। तो भाई मेंडल ने मटर के पौधे का चयन निम्नलिखित गुणों के कारण किया। तो कौन से गुण थे ये देख लेते हैं। मटर के पौधे में विप्रयासी विकल्पी लक्षण स्थूल रूप से दिखाई देते हैं, ठीक है। दूसरा, इनका जीवन काल छोटा होता है, यानी कि बहुत छोटी इनकी लाइफ होती है, है ना। और क्या बोलते हैं, सामान्यतः स्वयं परागण होता है इनमें, यानी कि अपने आप में ही क्या कर लेते हैं, परागण की क्रिया कर लेते हैं, परंतु कृत्रिम तरीके से परागण भी कराया जा सकता है यहाँ पर, यानी कि आर्टिफिशियल पॉलिनेशन की बात हो रही है। एक ही पीढ़ी में अनेक बीज बनता है। ऑब्वियस सी बात है, एक मटर के पौधे में कितने सारे बीज होते हैं, मतलब कितनी सारी फलियां होती हैं, है ना। हम्म, तो इसीलिए इतनी ये सारी चीजें उनको यहाँ मिल रही थी फ्री फंड में, free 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 fund में मिल रही थी। तो इसलिए भाई उन्होंने कहा जब इतनी सारी चीजें मुझे मिल रही हैं, इसको मैं जल्दी उगा सकता हूँ। एक वर्षीय पौधा होता है ये, हाँ यहाँ पे मैं लिखना भूल गई हूँ कि जो मटर का पौधा है ये कैसा है, एक वर्षीय होता है, ठीक है, कैसा होता है? एक वर्षीय होता है ये। ठीक है, चलो अब क्या, अच्छा ये आया है अब हमारे पास। हाँ, तो ये क्या है हमारा? मटर के पौधे में विरपयासी लक्षण। ठीक है, मटर के पौधे में विरपयासी लक्षण, जो सात लक्षणों की हमने बात करी थी ना, जो सात लक्षण थे उन्हीं के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग। ठीक है, चलो फिर तो यहाँ पर हमारे पास तीन चीजें आती हैं। एक लक्षण आ जाएगा सबसे पहले, ये आ गया आपका लक्षण। ठीक है, कितने थे? One two three four five six seven. ठीक है, सात लक्षण थे हमारे पास। ठीक है ना, फिर हमने क्या बोला इसके साथ? प्रभावी, प्रभावी लक्षण बोल दो या विशेषक बोल दो, कोई बात नहीं है, लक्षण भी बोल सकते हो और विशेषक भी बोल सकते हो। ठीक है, फिर हमारे पास क्या आ गया? अप्रभावी, अप्रभावी विशेषक या फिर लक्षण बोल दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, ओके, चलो ये टेबल हमने बना ली है। अब इस टेबल में हमको क्या बनाना है? सबसे पहले हम बात कर रहे हैं जब मटर के पौधे की, तो भाई साहब बीज का आकार कैसा है, हम बात कर रहे हैं कि जो बीज है मटर का, बीज का आकार कैसा है। ठीक है, तो बीज के आकार की बात कर रहे हैं तो बीज का आकार कैसा है भाई साहब? गोल है, है ना, गोल है। ठीक है, और दूसरा जो अप्रभावी था वो कैसा था? जो अप्रभावी था वो कैसा था? झुर्रीदार, ऐसे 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 ऐसे। ठीक है, वो कैसा है? इस तरीके झुर्रीदार था। हम्म, दूसरा हमने क्या बोला? बीज का रंग, बीज का रंग। जब हम बीज के रंग की बात कर रहे हैं तो रंग कैसा है भाई? ये है आपका पीला। ठीक है, ये कैसा है आपका? पीला है ये। ठीक, फिर अगर अप्रभावी की बात करते हैं तो इसका कैसा है? हरा।
ठीक है, झुर्रीदार है और हरा है ये। ठीक, अब आ जाता है भाई जो इसकी फली है, है ना, फली का आकार, जो फली है, फली का आकार, आकार आ गया, रंग, अच्छा फूल का रंग आ जाएगा, सॉरी पहले तो बीज का रंग आया है, अब आएगा फूल का रंग। I am sorry, I am sorry, I am sorry. ठीक है, अब क्या आ जाएगा, अब आएगा आपका फूल का रंग। अरे यार फूल का रंग अलग कलर से उठाते हैं, अभी तो बीज का रंग था, अब क्या है, फूल का रंग। ठीक है, तो यहाँ पर पहला रंग क्या मिला इनको, बैगनी मिल गया, है ना, बैगनी, इस तरीके से फूल था ये। ठीक है, ये बैगनी फूल मिल गया इनको। और यहाँ कैसा था, यहाँ था सफेद। ठीक है, ये कैसा था, सफेद। ठीक है ना, चलो बहुत बढ़िया। अब आ जाता है भाई फली का आकार, क्योंकि सात है ना तो सातों के साथ तो पढ़ना ही है, है ना। अब आता है फली का आकार, तो फली के आकार की बात करते हैं तो फली कैसी थी इसकी, इस तरीके से। ठीक है, ये क्या है, फली है, ये कैसी है, फूली हुई है। इसकी कैसी थी, सिकुड़ी हुई, हम्म, सिकुड़ी हुई। ये लग नहीं रही ना कि सिकुड़ी फूली हुई है, ये ऐसा लग रहा है कि हेल्दी होगी कितनी। ठीक है ना, फली ऐसे हो गई। चलो ये हो गई। अब आ जाता है फली का रंग, है ना, फली का रंग कैसा है, फली का रंग, ठीक है ना। हम्म, फली का रंग कैसा है भाई, अब इसका तो हरा है और इसका पीला है, है ना। ये कैसा है, अयो ये क्या है, पीला। ठीक है, जो है ना सुकड़ी हुई, कैसी है, पीली है ये। ठीक है ना। और ये कैसी है, ये हरी, हरा रंग है इसका। फिर आते हैं पुष्प की स्थिति। हम्म, पुष्प की स्थिति की जब बात करते हैं तो स्थिति कैसी है, मतलब कैसे मौजूद है ये पुष्प, तो ये क्या है, अक्षीय है, ठीक है, और ये कैसा है, अंत्य, ठीक। फिर अगर पुष्प की लंबाई की बात करते हैं तो भाई ये जो प्रभावित था कैसा था, लंबा था, ठीक है, और ये कैसा था, बौना था, ठीक है। ये सातों के सातों लक्षण आप लोगों को समझ में आ गए है ना? बताओ आ गए समझ में? अरे बताओ मेरे बच्चों, मेरे प्यारे लाल, हैं आ गए समझ में? चलो बिल्कुल ऐसा ही बनाना है, जब अगर आएगा बनाने के लिए सात विप्रयासी लक्षण दिखाने तो बिल्कुल ऐसे ही बनाओगे प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर तरीके से, ठीक है ना। ओके चलो, ये देखो, बीज का आकार गोल है, झुर्रीदार है, रंग पीला है, हरा है, फूल का रंग क्या है, बैगनी है, सफेद है, फली फूली हुई है यहाँ सिकड़ी हुई है, फली का रंग हरा है यहाँ पीला है। स्थिति देखो अक्षीय है, अक्ष से है मतलब, और ये क्या है, अंतः, ठीक, और ये क्या है, लंबा है, और ये क्या है, बौना है, यानी कि छोटा है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको क्लियर हो गई हैं, है ना। बना के इसीलिए दिखाई है ताकि कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, ठीक है। एक एक चीज देखो बना के दिखाइए ना, सारी चीजें मैच करेंगी, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं रखना है बिल्कुल भी। हाँ चलो ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। अब हमको क्या बात करनी है भाई, अब हमारे पास क्या आती है, दो शब्द आते हैं, अनोखे से शब्द हैं। आ रहे, उससे पहले एक और चीज कि उसको जो मैंने बनाया है ना, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि ऐसे बनाना टफ रहेगा ये वाला जो है, ठीक है ना, या तो ऐसे बना दो इसको आप, ठीक, ऐसे बना दो या ऐसे लिख दो, दोनों ही ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। चलो अब हमारे पास आते हैं दो शब्द, कौन से आते हैं, एक आता है आपका मोनो हाइब्रिड, मोनो हाइब्रिड, ठीक है, एक शब्द तो ये आ जाता है आपका, दूसरा क्या आता है आपका डाई हाइब्रिड, ठीक है, ये दो शब्द आ जाते हैं। कभी-कभी इनके बीच में डिफरेंसेस भी आ जाते हैं कि मोनो हाइब्रिड और डाई हाइब्रिड क्या है, इनके बीच में अंतर स्पष्ट करो, आ जाता है, ठीक है। तो जब मोनोहाइब्रिड और डाई हाइब्रिड की बात करते हैं तो कोई ज्यादा खास डिफरेंस नहीं है। मोनो हाइब्रिड में क्या होता है, दो पौधे होते हैं, ठीक है। जो यहाँ पर क्या होता है, दो पौधों के क्या एक जोड़ी विकल्पी लक्षण के मध्य क्या होता है, हाँ संकरण, ठीक है। जैसे कि हम कह सकते हैं कि भाई एक लंबा पौधा, ठीक है, लंबा पौधा के साथ बौना पौधा, बौना पौधा, ठीक है। दो अलग अलग पौधे हैं, देखो यहाँ पे एक लंबा पौधा है, एक बौना पौधा है, है ना। इन दोनों के बीच संकरण कराएंगे, ठीक है। तो दो पौधे हो गए देखो हमारे पास, और इनके एक एक विकल्पी ले लेंगे, ठीक है, विकल्पी जो लक्षण ले लेंगे। फिर डाई हाइब्रिड में क्या होता है, यहाँ पर दो पौधों के दो जोड़ी विकल्पी लक्षणों के मध्य संकरण, ठीक है। सबको क्लियर है ना? चलो भाई बहुत अच्छी बात है, सबको क्लियर तो आगे बढ़ जाते हैं। देखो एकल संकरण यानी कि मोनोहाइब्रिड, ठीक है, मोनोहाइब्रिड था ना, हाँ सही है, ठीक है। तो यहाँ क्या है, मटर के दो पौधों के एक जोड़ी विकल्पी लक्षणों के मध्य क्रॉस संकरण को एकल क्रॉस संकरण कहा जाता है, ठीक है। जैसे कि लंबे पौधे तथा बौने पौधे के मध्य में संकरण कराना। हम्म हम्म, चलो इसको थोड़ा सा समझते हैं। हमने क्या बोला है कि जनक हमारे पास एक लंबा पौधा है, एक बौना पौधा है। जब हम जनक की बात करते हैं तो जनक कैसा है हमारे पास, एक लंबा पौधा आ गया, ठीक है, और एक क्या आ गया, अरे पौना लिख रही हूं मैं, बौना पौधा, ठीक है, ये दो आ गए। अब हमारे मेंडल जी के हिसाब से जो लंबा पौधा था ना, उसके पास कौन से युग्मक थे? हमारे मेंडल जी के हिसाब से इनके पास थे कैपिटल टी और कैपिटल टी, ठीक है। इनके पास क्या था, कैपिटल टी कैपिटल टी। और जो स्मॉल थे इनके पास क्या थे, स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है, इनके पास थे स्मॉल टी स्मॉल टी। अब जब यहाँ पर हमने युग्मक बनाने का कार्यक्रम चालू किया, ठीक है, हमने यहाँ पर जब युग्मक बनाया तो युग्मक में हमको क्या मिल गया? हम्म, ये दोनों अलग-अलग हो गए युग्मक, ठीक है, दोनों अलग-अलग हो गए। और ये क्या हो गए? ये भी अलग-अलग हो गए, ठीक है। अब इनके बीच क्या हो गया भैया? इनके बीच क्रॉस हो गया। जब क्रॉस हुआ तो क्या मिला? पहले इन दोनों के बीच में हुआ, फिर इन दोनों के बीच में हुआ, तो यहाँ हमको क्या मिला? हम्म, क्या मिल गया हमको बताओ, बताओ भाई जल्दी, क्या मिल गया हमको यहाँ पर? कौन बताएगा? देखो कैपिटल टी कैपिटल टी दोनों में आया, दोनों में आ गया क्योंकि दोनों में था, इसमें भी था और इसमें भी था। अब यह स्मॉल टी स्मॉल टी इन दोनों में है, तो यहाँ क्या आ जाएगा? स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है। फिर जब अगर मैं अब इसकी इससे कराऊंगी, नहीं किससे करा रही हूं मैं भाई साहब, कहाँ गया पेन? हाँ, फिर आ, अरे यार वही मैं बोलूं कि गड़बड़ क्यों हो गई है, बताते भी नहीं हो। इसकी इससे हुई है, है ना, पहले इसकी इससे हुई फिर इसकी इससे हुई। ओके, अब क्या होगी? अब जो ये है इसकी पहले इससे होगी, ठीक है, फिर इसकी इससे होगी। क्या मिला हमको? हाँ, कैपिटल टी यहाँ पे भी था, ठीक है, और यहाँ पे भी आएगा, ठीक है, और यहाँ क्या आएगा दूसरे में हमारे पास? हाँ, जब हमने इन दोनों की कराई है, इसकी इससे और इससे, तो क्या मिला? स्मॉल टी स्मॉल टी, यही मिल गए। यानी कि भाई यहाँ जितने भी पौधे, जितने भी पौधे हुए थे, तो जो एफ वन जनरेशन आई थी हमारी, जो एफ वन पीढ़ी थी, इसमें क्या थे? इसमें सारे लंबे पौधे थे, ठीक है, सब में क्या था? सारे के सारे लंबे पौधे थे ये, ऐसे कैपिटल टी स्मॉल टी, क्या है ये? सारे के सारे लंबे पौधे हैं, ठीक है। इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हुई बताओ? चलो अब इसका क्या कराते हैं हम, स्वयं परागण कराते हैं, जिसके लिए मेरे पास पेज कम पड़ गए हैं, तो मेरे को ना एक पेज उठाना पड़ेगा। यहाँ पे, यहाँ पर एक पेज उठाते हैं। ओके चलो पेज उठा लिया है हमने। हाँ, अब हमने F one into F one करवाया, यानी कि स्वयं परागण, F one into F one, जिसको हम क्या कहते हैं? स्वयं परागण, ठीक है, सेल्फ पॉलिनेशन या से, सेल्फ क्रॉस बोलेंगे, ठीक है, सेल्फ पॉलिनेशन सेल्फ क्रॉस कराएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे हमको क्या मिले? लंबा और बौना पौधा दोनों हमारे पास, हम्म, लंबा पौधा इस लंबे पौधे के पास क्या थे? कैपिटल टी स्मॉल टी, ठीक। दूसरा था हमारे पास बौना पौधा, ठीक है, इसके पास भी सेम था क्योंकि हम स्वयं परागण करा रहे हैं। अरे यार स्वयं परागण लिख रही हूं मैं, ठीक है ना। चलो तो हमको यहाँ पे क्या, हम्म, चलो अब यहाँ पर हमने क्या किया, हमको युग्मक क्या मिले, हम युग्मक की बात करते हैं, ये क्या थे, जनक थे, ठीक है। तो युग्मक हमको क्या मिले, कैपिटल टी स्मॉल टी, ठीक है। और यहाँ क्या मिले हमको, कैपिटल टी स्मॉल टी, दो युग्मक मिले। अब इनका हम क्या कराएंगे, क्रॉस कराएंगे। तो इस वाले का पहले इसके साथ कराया, ठीक है, और फिर इस वाले का हमने किसके साथ करा दिया, लास्ट वाले के साथ। हम्म, क्या मिला हमको, है कैपिटल टी तो था ही यहाँ दोनों में, है ना, और यहाँ क्या था आपका, कैपिटल टी और स्मॉल टी, ठीक है, दो थे। फिर क्या हुआ, हम्म, अब इसका इसके साथ कराया, इसका इसके साथ कराया, क्या मिला अपने को, हाँ ये क्या था, स्मॉल टी था, इधर भी स्मॉल टी और इधर क्या बोलते हैं, हम्म, स्मॉल टी। अब येलो उठाया, अब इसका इसके साथ हुआ तो कैपिटल टी आ गया, इसका इसके साथ आ गया तो भैया स्मॉल टी आ गया यहाँ तो। अरे बाप रे, यहाँ क्या बदलाव आ गया भाई, है। तो यहाँ पर हमको क्या पता चला कि ये, ये और ये, ये तीनों क्या थे, तीनों क्या थे, ये लंबे पौधे थे, ठीक है, लंबे पौधे थे ये। ये भी था लंबा, ये भी था लंबा और ये भी था लंबा, ठीक है। लास्ट वाला क्या हुआ, मैंने क्या कहा था कि दूसरी संतति में वो अपने आप को शो करता है बौना। क्या कर रही हूं मैं, ये क्या था, बौना था, ठीक है। तो यहाँ पर रेशियो हमको क्या मिला, यहाँ पर थ्री इज टू वन का रेशियो मिल गया था कि तीन लंबे और एक बौना पौधा। देखो यहाँ पे दिया हुआ है आपका, ठीक है, इस तरीके से पूरा मोनो हाइब्रिड क्रॉस यानी कि एकल संकरण के बारे में। हम्म, चलो अब इसका अवलोकन क्या था भाई, अवलोकन देख लेते हैं कि प्रथम संतति एफ वन पीढ़ी में सभी पौधे लंबे थे, है ना। एफ टू पीढ़ी में थ्री बाय फोर लंबे पौधे और वन बाय फोर बौने पौधे थे, यानी कि हमने क्या बोला, जीनोटाइप हमको क्या मिला, थ्री इज टू वन मिला, तीन लंबे एक बौना, और जो जीनोटाइप था वो one is to two is to one, यानी कि हमको क्या मिला था, आ, एक मिला था हमको capital T capital T is to क्या मिला था हमको, ये दो मिल गए थे हमको, है ना, और ये क्या मिला था, स्मॉल टी स्मॉल टी, तो ये एक था हमारे पास, ये दो थे, ये एक था, ठीक है। तो जीनोटाइप हमको ये मिला था, ठीक है, क्लियर इतनी बात है ना, बताओ। चलो बढ़िया, ओके। अब इसका निष्कर्ष क्या था कि भाई capital T capital T capital T small T दोनों लंबे पौधे हैं, जबकि जो स्मॉल टी स्मॉल टी है वो बौना पौधा है। कैपिटल टी की एक प्रति पौधों को लंबा बनाने के लिए पर्याप्त है, यानी कि एक कैपिटल टी है अगर स्मॉल टी के साथ तो वो पौधा लंबा होगा, जबकि बौनेपन के लिए स्मॉल टी की दोनों प्रतियां होनी चाहिए, स्मॉल टी स्मॉल टी होना चाहिए। और इसके लिए क्या है, एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी चलेगा, एक कैपिटल टी कैपिटल टी चलेगा, दोनों है, इसके लिए ऑफर है फ्री फंड में। अब टी जैसे लक्षण प्रभावी लक्षण कहलाते हैं, स्मॉल टी जैसे लक्षण अप्रभावी लक्षण कहलाते हैं, इस चीज को ध्यान में रखना। अब आता है द्विसंकरण, यानी कि द्विविकल्पीय, द्विविकल्पीय संकरण, यानी कि डाई हाइब्रिड क्रॉस। यहाँ पर क्या होता है, मटर के दो पौधों के दो जोड़ी विकल्पी लक्षणों के मध्य क्रॉस करना, ठीक है। चलो इसको भी देख लेते हैं हम, है ना। यहाँ पे क्या देखते हैं कि हमने भाई जनक लिया, ठीक है, यहाँ पे क्या लिया हमने, जनक लिया, ठीक है। जनक क्या हमारा, एक पीला जनक क्या था, एक पीला था, ठीक है, आ, क्या बोलते हैं, आ, पीला बीज और एक झुर्रीदार हरा, ये दो थे, है ना। तो जनक हमारे पास दो थे, एक तो पीला मैंने बोल दिया, ये क्या है आपका, ये आ गया आपका पीला, ठीक है। इसका किसके साथ संकरण हुआ, झुर्रीदार हरा, ठीक है। क्या है ये, झुर्रीदार, ठीक है। इन दोनों के बीच जब संकरण हुआ तो हमको क्या मिला, संकरण कराया गया इनके बीच में, हमको क्या मिला, गोल पीला मिला। हमको क्या मिला, गोल पीला, संकरण कराने के बाद, ठीक है, गोल पीला। अब अगर मैं बात करती हूँ इनमें जीन्स कैसे थे, तो जीन्स कैसे थे इनमें, हम्म इसके पास क्या था हमारा? इसके पास था हमारा capital R capital R capital Y capital Y, क्योंकि ये प्रभावी था, ठीक है। इसके पास क्या था हमारा? Small R small R small Y small Y, ठीक है, क्योंकि ये अप्रभावी था, ठीक है। जब हमको, हमने इसका युग्मक बनाया तो हमको क्या मिला? Capital R small capital Y. जब इसके युग्मक बनाए हमने, हमको क्या मिला? स्मॉल आर स्मॉल वाई, तो हमको क्या मिला यहाँ पर? Capital R small Y, capital R small R capital Y small Y. अरे प्रभु मेरे, ठीक है। तो ये क्या आई थी हमारी? एफ वन जनरेशन आई थी, यानी कि एफ वन पीढ़ी आई थी ये हमारी। और ये क्या थे हमारे? युग्मक थे, ठीक है। ये हमारी एफ वन पीढ़ी है। इतनी बात सबको क्लियर हो गई? चलो फिर एक, एक और वैज्ञानिक थे पुनेट जी, ठीक है, जिन्होंने पुनेट स्क्वायर दिया था। अब वो पुनेट स्क्वायर बनाते हैं हम लोग। इनका क्या कराएंगे हम? स्वयं परागण कराएंगे। ये बना के इसलिए बता रही हूं, ये देखो ये पीछे दिया हुआ भी है, ठीक है, लेकिन बना के इसलिए बता रही हूं ताकि आप लोगों को याद हो जाए, दिक्कत ना हो, ठीक है। तो यहां पर हमने एक लाइन खींची, दो लाइन खींची, तीन लाइन खींची, एक लाइन खींची, दो लाइन खींची, तीन लाइन खींची, ठीक है। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं एफ टू पीढ़ी की। यहां जो भी आएगा वो एफ टू पीढ़ी में आएगा। तो हमारे पास क्या आया था? हमारे पास आर वाई, ठीक है, यहाँ पर आर, आर वाई, ठीक है, और यहाँ पे आर वाई आर वाई, ठीक है। यहाँ की बात करते हैं, यहाँ हमको क्या मिला? यहाँ पे हमको क्या मिला? आर वाई, ठीक है, आर वाई आर वाई और आर वाई, ये मिला हमको। अब हम इनके बीच में क्या कराएंगे? हाँ, क्रॉस करवाएंगे, है ना। हम इनका क्या कराएंगे? स्वयं परागण कराएंगे। हम्म, तो जब हम इन दोनों को क्या करेंगे, क्रॉस कराएंगे, तो हमको क्या मिलेगा भाई? तो चलो अलग रंग से लिख देते हैं, है ना। हमको क्या मिला? Capital R capital R capital Y capital Y मिल गया। हम्म, अब इन दोनों की कराओगे तो क्या मिलेगा आपको? मिल गया capital R small R capital Y capital Y. इन दोनों की कराई तो क्या मिल गया आपको? ठीक है, और लास्ट में क्या मिल गया? Capital R small R capital Y small Y. अगला उठाते हैं, ठीक है, अगले की कराते हैं। अगले में हमको क्या मिला? Capital R small R capital Y capital Y, small R small R, ठीक है, कैपिटल वाई कैपिटल वाई।
भाई साहब इतना कंफ्यूजिंग है ना, इतना कंफ्यूजिंग है क्या ही बताएं। हाँ ठीक है, फिर capital R small R, capital Y small Y, small R small R, capital Y small Y, ठीक। तीसरा कराते हैं, तीसरा कराने पे कैपिटल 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 स्मॉल, ठीक, capital small capital small, capital capital small capital, नहीं एक से ही तो होंगे दोनों क्योंकि हम तीसरे में करा रहे हैं, है ना। Capital capital small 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 small, ठीक है। और लास्ट वाले में क्या है आपका, कैपिटल स्मॉल स्मॉल स्मॉल, ठीक है ना, यस करेक्ट। अब कौन सा कलर बच गया हमारा, ये वाला कलर बच गया ना हमारा। चलो लास्ट वाले में क्या आएगा हमारा, लास्ट वाले में हमारा आ रहा है कैपिटल, आजा भाई, ठीक है, small small capital small capital small small small, ठीक है। और, और, और लास्ट में क्या आ गया हमारा, small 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 small. Yes we did it, कर लिया हमने, ठीक है। इस तरीके से छोटू छोटू तरीके से देखो आप भी याद कर सकते हो। तो यहाँ पर हमको क्या देखने को मिला, यहाँ जब हमने फिनोटाइप की बात करी, ठीक है, एफ टू जनरेशन में हमने फिनोटाइप की बात करी, तो फिनोटाइप में हमको क्या देखने को मिला भाई, फिनोटाइप अनुपात में या रेशियो बोलो, अनुपात या रेशियो। यहाँ आपको क्या देखने को मिल रहा है, जो गोल पीले हैं, गोल पीले कितने हैं वो, नौ हैं, ठीक है। फिर गोल हरे कितने हैं, तीन हैं, ठीक। फिर आपके झुर्रीदार पीले कितने हैं, तीन हैं, और झुर्रीदार हरा कितना है, एक है। यानी कि आपको अनुपात क्या मिल गया यहाँ पर, हाँ three sorry nine is to three is to three is to one, ठीक है। उफ, इतनी बात समझ में आ गई आप लोगों को, छोटू सा था बिल्कुल, मजा आ गया ना सीखने में, है ना। पहले इसकी इससे करा दो, ठीक है, इसकी उससे करा दो, इसकी उससे, चाहे पहले इसकी इससे कराओ, इसकी इससे कराओ, ठीक है, इसकी इससे कराओ, इसकी इससे कराओ, कोई दिक्कत नहीं है, सेम रिजल्ट ही आएगा चाहे कैसे भी कराओ। ये देखो, हम्म, अब यहाँ क्या था देखो, हमने गोल पीले कितने मिल गए ये मैंने बता दिया, गोल पीले बीज नौ है, गोल हरे बीज तीन है, झुर्रीदार पीले बीज तीन है, झुर्रीदार हरे बीज एक, ठीक।
अब लक्षण अपने आप को किस प्रकार व्यक्त करते हैं, एक सवाल आता है। तो हमको पता है कि भैया कोशिका होती है एक, ये क्या है आपकी कोशिका है। इस कोशिका के अंदर क्या है, ये केंद्रक है। केंद्रक के अंदर क्या है, ये गुणसूत्र है। और इस गुणसूत्र के अंदर मैं डीएनए अलग कलर से दिखा दूंगी, बस ये रहा आपका डीएनए, ठीक है, डीएनए, ठीक। चलो अब कोशिका के डीएनए को क्या करते हैं भाई, ये डीएनए जो होता है छोटे छोटे खंडों से मिलके बना हुआ होता है, जिनको हम जीन कहते हैं, ठीक है। ये डीएनए है ये छोटे छोटे खंडों से मिलके बना होता है, जिनको हम क्या कहते हैं, जीन कहते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ जो जीन है डीएनए की रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई इकाई है। ये क्या है, सूचना का स्रोत है, यानी कि सारे के सारी जो इंफॉर्मेशन होती है वो इन्हीं के अंदर होती है भाई, बहुत काम की चीज है। और ये क्या करते हैं, प्रोटीन संश्लेषण करते हैं, ठीक है। इस तरीके से ये अपने आप को व्यक्त करते हैं। प्रोटीन विभिन्न लक्षणों की अभिव्यक्ति को नियंत्रित करती है, ठीक है, या करता है जैसे एंजाइम और हार्मोन को। तो जीन टी प्रभावी लक्षण है, कैपिटल टी, तो एंजाइम की दक्षता से कार्य करना, फिर पर्याप्त मात्रा में हार्मोन बनाना और लंबे पौधों को पैदा करना। फिर अगर स्मॉल टी की बात करें, अप्रभावी था, तो एंजाइम का कम दक्षता से कार्य करना, अपर्याप्त मात्रा में हार्मोन बनाना, और जिसकी वजह से पौधे कैसे हो गए, बौने हो गए, ठीक है। तो ये है रीजन। अब बात करते हैं लिंग निर्धारण की, ठीक है। लिंग निर्धारण क्या होता है, पहले मुझे बता दो कि जितना मैंने अभी तक पढ़ा दिया है यहाँ तक सबको समझ में आ गया है, या मैं ऐसे बोले जा रही हूँ, बोले जा रही हूँ, बोले जा रही हूँ, है लगातार इतनी देर तक बोलना, ओ my God, है बताओ जल्दी, आ गया समझ में? चलो बहुत बढ़िया। फिर लिंग निर्धारण की बात करते हैं, यानी कि सेक्स डिटर्मिनेशन की बात चल रही है यहाँ पर। हाँ, सेक्स डिटर्मिनेशन पता करना मतलब कि लड़का है या लड़की है, यहाँ पर सेक्स डिटर्मिनेशन या लिंग निर्धारण का यही मतलब है। हम्म तो भाई यहाँ पर हमको पता है कि दो तरीके के मनुष्य होते हैं। जब हम मनुष्य की बात करते हैं तो मनुष्य कैसे हैं, दो प्रकार के, ठीक है। देखो ध्यान से समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लिंग निर्धारण ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको एग्जाम्स के मायने में भी। एक आपका नर आ जाता है, ठीक है, ये आपका नर आ गया है, ठीक, और एक क्या आ जाती है, मादा आ जाती है, ठीक है, मादा आ गई।
ये आपकी मादा हो गई है। देखो दोनों कितने खुश हैं, है ना, परिवार बसने वाला है इनका, क्योंकि खुश हैं दोनों। चलो अब ये नर है, वो मादा है। अब भाई हमें पता है कि नर के पास क्या होता है, हम्म नर के पास युग्मक क्या है। जब हम युग्मक की बात करते हैं, युग्मक, हम युग्मकों को लेकर आते हैं तो नर के पास क्या आ जाते हैं हमारे, एक्स वाई। आइयो गलत हो गया, रुको एक मिनट, है ना। नर के पास क्या है हमारा, रुको रुको रुको, शुक्राणु, ठीक है। और मादा के पास क्या है हमारे, अंडाणु या अंडा बोल दो, कोई दिक्कत नहीं है। शुक्राणु में मतलब हमारे पास यहाँ पर क्या है, शुक्राणु का मतलब यहाँ पर हमारे पास क्या है, एक्स वाई है हमारे पास यहाँ पर, और यहाँ पर क्या है, एक्स एक्स, ठीक है, यहाँ पर क्या है, एक्स एक्स। चलो मान लेते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। अयो चलो, हाँ अच्छा अच्छा ऐसा हो गया क्या, कोई बात नहीं, हम इसको यहां लेकर आ जाएंगे, ठीक है। हम्म चलो इनको अब नेक्स्ट पेज पे लेकर आते हैं। हमने क्या बोला कि नर है, मादा है, इसके पास क्या है, X X X sorry X Y, इसके पास क्या है, एक्स एक्स, ठीक। अब इन दोनों के बीच में जब क्रॉस होगा तो कैसे होगा, इन दोनों के बीच में क्रॉस, हम्म कैसे होगा इन दोनों के बीच में जब क्रॉस होगा तो सिंपल सी चीज है, ये वाला एक्स पहले इस एक्स से मिलेगा, ये वाला वाई इस वाले एक्स से, तो हमको क्या मिला, एक्स एक्स मिल गया, यहाँ पे एक्स वाई मिल गया, ठीक है। फिर ये वाला अम, अयो फिर मैंने गलत कर दिया, मैं हर बार ना यही गलती करती हूँ भाई, यही गलती करती हूँ, फिर मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ, है ना। इसकी इससे, चलो अब क्या हुआ, इसकी इससे कराऊंगी, एक्स एक्स मिल गया हमको, और इसकी इससे करवाऊंगी, एक्स वाई मिल गया हमको। यानी कि भाई यहाँ पर पूरे पूरे फिफ्टी परसेंट चांस है। ये क्या है आपकी, ये क्या है, लड़की है, एक्स एक्स, ये क्या है, लड़का है, है ना। ये क्या है, लड़की है, ये क्या है, लड़का है, है ना। तो यहां पर भाई फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हो गए कि लड़का होगा या लड़की होगी।
फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है। और इसके साथ साथ यहाँ पे समझने वाली बात यह भी है भाई कि लड़के के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? नर होता है, मादा नहीं होती है। बेचारी मादा के पास तो दोनों एक्स एक्स है ना, नर के पास है एक्स वाई। रिस्पॉन्सिबल कौन है? नर है। तो अगर आपके आसपास में आप देखते हैं कि किसी औरत को इस तरीके से कहा जाता है कि भाई लड़का पैदा करो, तो बोलो नहीं भाई ये चीज गलत है, हम science के स्टूडेंट हैं, हम बायो के स्टूडेंट हैं, हमें मालूम है कि भाई जो लड़का पैदा करने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल होता है वो नर होता है, हम्म, मादा नहीं होती है। क्योंकि मादा बेचारे के पास तो दोनों एक्स है ना, लड़की ही पैदा करेगी, लड़का तो आदमी पैदा करके देगा, क्योंकि जो एक्स होता है, ये वाई होता है, ये क्या है, सेक्स क्रोमोसोम होता है, यानी कि सेक्स गुणसूत्र है ये, ठीक है। यही डिसाइड करेगा कि लड़का होगा या लड़की होगी। हम्म, चलो थोड़ा सा लिख लेते हैं, समझ लेते हैं कि भाई मानव में अधिकतर गुणसूत्र, जब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं तो भाई मानव में अधिकतर गुणसूत्र क्या है? हाँ क्या है? माता और पिता के गुण सूत्रों के प्रतिरूप होते हैं, प्रतिरूप होते हैं। पहली चीज तो ये आ गई हमारे पास। दूसरी क्या है, जब हम गुणसूत्रों की बात कर रहे हैं यानी क्रोमोसोम्स की बात कर रहे हैं, हाँ? तो कितने होते हैं? बाईस जोड़े होते हैं। हम्म, कितने होते हैं गुणसूत्र? बाईस जोड़े, ठीक है। आप बोलो कैसे भाई तेईस जोड़े होते हैं, तो बताएंगे बताएंगे, थोड़ा सब्र करो, सब्र करो, ठीक है। और इसके साथ साथ बाईस क्या है संख्या में, ये क्या है संख्या में, ठीक है, बाईस जोड़े होते हैं। और एक कैसा होता है, और एक जो होता है वो क्या है, वो लिंग गुणसूत्र है, ठीक है, वो क्या है, लिंग गुणसूत्र है। बाईस जोड़े जो है संख्या में वो नॉर्मल रहेंगे, है ना, और एक क्या होता है, वो लिंग गुणसूत्र है, ठीक है। यानी हम किसको क्या बोल रहे हैं, वाई क्रोमोसोम की बात कर रहे हैं यहाँ पर। चलो फिर भाई जब हम स्त्री की बात करते हैं, हम्म, जब हम स्त्री की बात करते हैं तो स्त्री में गुणसूत्र का पूर्ण युग्म होता है। मतलब कि दोनों जो गुणसूत्र हैं वो क्या है? दोनों गुणसूत्र एक्स होते हैं। ठीक है, दोनों गुणसूत्र क्या है? एक्स होते हैं। हाँ, वही जब मैं कितना हो गया अब इसका, हाँ नर की बात करती हूँ। नर में क्या होता है? नर में जो जोड़ा होता है वो क्या है? परिपूर्ण होता है। परि, सॉरी, पर, परिपूर्ण जोड़ा नहीं है, जिसमें एक, जिसमें क्या हो रहा है? एक, जिसमें एक गुणसूत्र सामान्य है, सामान्य आकार, सॉरी क्या है जिसमें एक गुणसूत्र सामान्य आकार का है, जो कौन सा है? हाँ, जो एक्स है, ठीक है, और जो दूसरा है, और दूसरा गुणसूत्र कैसा होता है? छोटा होता है। ठीक है, कैसा होता है? छोटा होता है, जो क्या है? जो है वाई गुणसूत्र। ठीक है, जो क्या है? वाई गुणसूत्र। तो हम कह सकते हैं भाई कि मादा के पास क्या है? हम्म, हम कह सकते हैं कि मादा के पास क्या है? एक्स एक्स है, और नर के पास क्या है? X Y. और ये जो वाई होता है यही होता है लिंग गुणसूत्र, और यही डिसाइड करता है कि भैया लड़का होगा या लड़की। ठीक है, क्लियर? चलो बहुत बढ़िया। ये देखो, ये मैं आपको ऑलरेडी बना के समझा चुकी हूँ, है ना। चलो अब आधे बच्चे लड़के एवं आधे लड़की हो सकते हैं। सभी बच्चे चाहे वो लड़का हो अथवा लड़की अपनी माता से एक्स गुणसूत्र प्राप्त करते हैं। ठीक है, जो दोनों बच्चे चाहे वो लड़का है लड़की है, वो दोनों अपनी माँ माँ से क्या रहे हैं? एक्स गुणसूत्र ले रहे हैं। अंततः बच्चों का लिंग निर्धारण इस बात पर निर्भर करता है कि उन्हें अपने पिता से किस प्रकार का गुणसूत्र प्राप्त हुआ है। ठीक है, एक्स हुआ है या वाई हुआ है। जिस बच्चे को अपने पिता से एक्स गुणसूत्र मिलेगा वो लड़की होगी, और जिस पिता से उसको वाई मिलेगा वो लड़का होगा। समझ में आ गया? तो यानी कि भाई लड़का और लड़की दोनों होने के लिए कौन जिम्मेदार है? आदमी जिम्मेदार है, औरत नहीं है। ठीक है, और इसी के साथ भाई आपका ये चैप्टर यहाँ पे खत्म हो गया है। उम्मीद करती हूँ इस चैप्टर में आपको बहुत मजा आया होगा, बहुत सारी नई बातें सीखने को मिली होंगी। हम्म चलो फिर इस सेशन को हम लोग यहीं खत्म करते हैं, मिलेंगे आप लोगों से अपनी एक और नई क्लास में, ठीक है। तब तक के लिए खुश रहिए, अच्छे से रहिए, अपना ख्याल रखिए और खेलिए कूदिए, लेकिन पढ़ाई को बिल्कुल मत भूलना है, मैम को बिल्कुल नहीं भूलना है और कमेंट में बता के जाना है कि भाई आपको कैसा लगा, समझ में आया? हाँ चलो फिर ठीक है, ओके बाय बाय।